बाजार बोलता है। पहले एफ I D I का डेटा देख लेते हैं, उसके बाद ग्लोबल इंडिसीज जहां पर कि आज लहूलुहान हुआ पड़ा है मार्केट, एक बार नजर डाल लेते हैं किस तरह का रुझान देखने के लिए मिला। पहले एफ I D I का डेटा देखते हैं। तो कल एफ I market में बाय करते हुए नजर आई, ये बड़ा इंटरेस्टिंग बैट है। और डी I ने कल प्रॉफिट बुकिंग की, तो ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। लेकिन डी I की जो प्रॉफिट बुकिंग है काफ़ी मार्जिनल थी, तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए की, लेकिन एफ I की जो बाइंग थी वो काफ़ी अच्छी थी, दो हज़ार नवासी करोड़ रुपए की थी। लगातार पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन सेशन से जो एफ I माल बेच रहे थे उस वहाँ से थोड़ा सा रिवर्स होते हुए दिखाई दिए। यही कारण है कि मार्केट में आज भी जो पोजीशन बन रही है वो थोड़ी सी पॉजिटिव साइड पर बन रही है, भले ही आपकी स्क्रीन लाल है। आ, लेकिन अगर देखें तो ग्लोबल इंडिसीज जिस तरह का रुझान देखने के लिए मिला, डाउ में करीब सवा फीसदी की गिरावट, शंघाई, हैंगसेंग सभी में करीब दो फीसदी की गिरावट। सबसे ज़्यादा गिरने वाला इंडेक्स है आज निकाई, जहां पर करीब पाँच परसेंट की गिरावट देखने के लिए मिल रही है। कोस्पी में करीब साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने के लिए मिल रही है। क्या कुछ कारण है उनकी भी बात करेंगे, क्योंकि ग्लोबल खबरें काफ़ी हैं और उनका इंपैक्ट दुनिया भर के बाजारों पर देखने के लिए मिल रहा है। टॉप गेनर्स और लूजर्स की बात करें तो लूजर्स से आज हमारी टीम ने शुरुआत करवा दी है, क्योंकि आज मार्केट रेड है। तो कमिंस इंडिया यहाँ पर सात परसेंट गिरा हुआ है, जीआर इंफ्रा यहाँ पर रिजल्ट्स आए उसके इंपैक्ट है काउंटर पर, रैपको होम यहाँ पर भी रिजल्ट का इंपैक्ट है, बैक्टर फूड यहाँ पर करीब साढ़े चार फीसदी की गिरावट, एबी कैपिटल यहाँ पर करीब चार फीसदी की गिरावट देखने के लिए मिल रही है। वहीं अगर देखें तो आज के अगर कुछ संभालने वाले जो मार्केट में आज भी स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं उसमें जोमेटो यहाँ पर रिजल्ट्स के बाद काफ़ी कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स आई हैं पॉजिटिव साइड पर। दो सौ तिरासी तक के जो इसमें लक्ष्य आए थे वो मैं सुबह पढ़ रहा था रिपोर्ट्स में, तो हाईएस्ट साइड पर देखने के लिए मिल रहे थे from the foreign brokerage houses, तो दो सौ सत्तावन रुपये पर अभी चल रहा है। जीएचसीएल यहाँ पर पाँच सौ अट्ठानवे रुपये पर चल रहा है, करीब छः परसेंट ऊपर। अदानी विल्मर में अच्छी स्ट्रेंथ है, रजारी बायोटेक यहाँ पर स्ट्रेंथ है और सिम्फनी लिमिटेड में अच्छी स्ट्रेंथ है। ग्लोबल मार्केट क्यों गिर रहे हैं उस पर नजर डाल लेते हैं कि आज क्या महत्वपूर्ण खबरें हैं। महत्वपूर्ण खबरों में बढ़ती बेरोजगारी और खराब पीएमआई डेटा के चलते कल हमने देखा कि अमेरिकन मार्केट में एक तेज गिरावट देखने के लिए मिली। जापानीज मार्केट क्यों गिर रहे हैं? क्योंकि वहां पर जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाया और उसके बाद ये माना जा रहा है कि उनकी जो करेंसी है अभी भी लगातार प्रॉब्लम में है, जिसकी वजह से वहां पर करेंसी ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि जापानीज मार्केट में गिरावट है। साथ ही अगर देखें तो एक और इंपॉर्टेंट जो जियोपॉलिटिकल फ्रंट पर जो रिस्क गहराया हुआ है वो ये है कि ईरान जल्द इजराइल के खिलाफ कुछ कार्रवाई कर सकता है या युद्ध की शुरुआत भी कर सकता है, ऐसा न्यूयॉर्क टाइम्स ने बोला है। तो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर है। हालांकि ईरान हो सकता है कि जो लास्ट टाइम भी एक उन्होंने एस्केलेशन किया था तो वीकेंड्स में किया था, तो थोड़ा सा संभल के जाने की आज जरूरत रहेगी।
रवि सर, अगर मैं देखूं तो ये जो जियोपॉलिटिकल रिस्क है और जो ये अमेरिका में मंदी की बात हो रही है, आप किसको ज़्यादा वेटेज देंगे?
देखिए, जब मार्केट गिरती है तो उसमें मंदी से ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है जियोपॉलिटिकल टेंशन, क्योंकि अगर अचानक से कोई टेंशन यहाँ पर क्रिएट होती है तो उसका इम्पैक्ट ये होता है जो आज आपको देखने को मिल रहा है। और जो आप जो यहाँ पर आपने विवेक जी बहुत अच्छी बात कही है कि जो डेटा का इम्पैक्ट है या जो आप कह रहे हैं कि आ, यहाँ पर जॉबलेस क्लेम डेटा हो या हाउस होम के डेटा हो, उनके अगर आते हैं तो वो धीरे धीरे आपको गिरावट का ट्रेंड देखने को मिलता है। लेकिन फिलहाल अभी जो पैनिक क्रिएट है वो पैनिक में सर देखो, अब आप अगर अगर अदर चैनल देख रहे होगे तो एक स्टोरी बढ़िया सी देने शुरू कर देंगे, मार्केट गिर रहा है, जियो कुछ तो रीज़न देना है ना, क्या रीज़न दें आप बताओ? यही रीज़न दे देते हैं कि येन बढ़ गया, येन गिर गया, डॉलर हो गया, जॉबलेस डेटा आ गया, ये जियो पॉलिटिकल टेंशन इंक्रीज हो गया, क्रूड ऑयल के प्राइसेस स्टेबल नहीं रहेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। पॉइंट ये है कि मार्केट जब चढ़ता है तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखाता है, लेकिन जब इस तरीके की न्यूज़ जो आपको विवेक भाई यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जब न्यूज़ आती है तो उसका जो रिएक्शन होता है वो थोड़ा डबल देखने को मिलता है, और वही रिएक्शन यहाँ पर ट्रिगर हुआ है। अगर ट्रिगर हुआ है तो ये एक दो दिन में ठंडा भी नहीं होगा आपको, एक दो दिन अब यानी कि आज चूंकि लास्ट ट्रेडिंग डे है तो थोड़ा सा इम्पैक्ट जो है वो ज़्यादा दिखाई दे रहा है। अगर यही मंडे होता तो शायद थोड़ा इम्पैक्ट कम दिखाई देता, लेकिन ये है कि मार्केट में नेगेटिविटी थोड़ी सी बनी है। अब इंडियन मार्केट उसके कंपैरिजन में आप तो नए हाई पे हाई बनते जा रहे थे, अब आज जो है वो आपको बड़े-बड़े पंडित यहाँ पर ज्ञान देते हुए नजर आएंगे, कौन सा सेक्टर अट्रैक्ट कर रहा है उसकी तरफ आपको बताएंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़ा सा समझिए मार्केट को, थोड़ा टाइम दीजिए, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग बढ़ने के संकेत बढ़ रहे हैं। और जो विवेक भाई ने बात कही उसको ध्यान रखें, क्योंकि विवेक जी वैसे भी गूगल आदमी हैं, आप इनसे कुछ भी पूछिए सब न्यूज़ आपको फटाफट बताएंगे। और इस समय अभी जियोपॉलिटिकल टेंशन ही यहाँ पर सबसे बड़ा रीज़न फिलहाल तो नजर आ रहा है।
बिल्कुल रवि जी, थैंक यू आपके कमेंट के लिए। और यहाँ पर देखिए इस समय जो मार्केट में डेटा बन रहा है हम उसी को प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं। रुचित जी, अगर देखें तो कुछ एक घरेलू खबरें भी हैं। इन्फोसिस को जो नोटिस मिला था जीएसटी विभाग कर्नाटका से, उन्होंने वापस ले लिया। सर, दो अब चीज़ें इन्फोसिस के साथ चल रही हैं। एक जो जीएसटी का एक जो प्रॉब्लम है वो हैंगओवर एक इन्वेस्टर के माइंड में बन जाता है कि कुछ प्रॉब्लम तो है, अब वो कितनी बड़ी है कितनी छोटी है वो अलग की बात है। दूसरा कि आईटी सेक्टर को लेकर जो व्यू बन रहा था कि फेड रेट कट करेगा तो एफआईज या दुनिया जहां के इन्वेस्टर जो थे वो थोड़े से पॉजिटिव हुए थे। कैसे देखना चाहिए सर इन्फोसिस को?
लार्ज कैप आईटी नेम्स है, ये देखेंगे तो लंबे समय के अंडर परफॉर्मेंस नो ये लार्ज कैप आईटी स्टॉक्स ने दिखाया है। अगर आप लास्ट तीन से चार क्वार्टर देखेंगे तो लार्ज कैप आईटी स्टॉक्स का इतना पार्टिसिपेशन नहीं रहा है। ये सिर्फ लास्ट एक डेढ़ महीना हुआ है कि ये क्वार्टर रिजल्ट्स के बाद और उसके जस्ट थोड़ा सा पहले हमने एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देखा है। बट हमें लग रहा है कि कहीं ना कहीं अगर आप थोड़ा mid to long term perspective से देखिए तो जो वर्स्ट फेज था आईटी स्टॉक का करेक्टिव फेज वो अब पूरा हो चुका है। निफ्टी आईटी इंडेक्स पे वीकली मंथली चार्ट्स पे काफी लंबा अच्छा ब्रेकआउट है और सेकेंडली अगर आप देखेंगे in terms of risk reward ratio, तो अब मार्केट इतने चलने के बाद में अगर फ्रेश फंड फ्लोज अगर ये मार्केट में आने हैं करंट पच्चीस हजार के लेवल पे भी, तो इन्वेस्टर्स मेरे ख्याल से ऐसी जगह देखेंगे कि जहाँ पे ये लास्ट एक साल में इतने बड़े रिटर्न्स ना बने हो और जहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अब आगे चल के फेवरेबल टर्न हो रहे हो। सो आई थिंक IT उसमें एक परफेक्ट फिट बैठता है, specially large cap IT names कि जहाँ पे शायद इतने बड़े अंडर परफॉर्मेंस के जो ब्रेकआउट्स हमने ये रिसेंट लास्ट एक डेढ़ महीने में देखे, उसका फॉलोअप मूव भी काफी स्ट्रॉन्ग रहेगा। हाँ, इन्फोसिस के पर्टिकुलरली बात करें तो स्टॉक 1350 से लेके 1900 तक एक तरफा मूव आया है, तो जस्ट हमें लग रहा है कि छोटे-मोटे करेक्शंस हो सकते हैं, बट कोई ट्रेंड रिवर्सल के संकेत नहीं है। तो बाय ऑन डिप्स की रणनीति रखने की सलाह रहेगी। स्टॉक वैसे भी मोमेंटम रीडिंग्स ओवरबॉट है, तो छोटे करेक्शंस रहेंगे। जो प्रीवियस हाई था जिसका ब्रेकआउट स्टॉक ने सोलह सौ पिचहत्तर सत्रह सौ की आसपास दिया था, सो आई थिंक अब कोई भी डिप में वो सपोर्ट बन जाएगा। तो ऐसे कोई डिप में स्टॉक अगर सत्रह सौ के आसपास मिलता है, सोलह सौ सत्तर सौ सत्रह सौ की रेंज में, तो वहां पे काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फिर से खरीदारी के लिए रहेगा। सो IT में specially large cap IT stocks पे मेरा ज्यादा ध्यान रहेगा, टीसीएस, इन्फोसिस जैसे स्टॉक जहाँ पे बाय ऑन डिप्स की रणनीति रखनी चाहिए।
बिल्कुल, कुछ एक दर्शकों के सवाल भी मिल रहे हैं, उनको लेना शुरू कर देते हैं। विदित कुमार जी का सवाल है, इरेडा पर उन्हों, उनका सवाल है, दस हज़ार शेयर लिए हुए हैं सर दो सौ चौदह रुपये पर, दो साल का व्यू है। रवि सर क्या करना चाहिए इरेडा पर? काफ़ी सवाल आते हैं।
तो देखिए, इरेडा का प्यार इसलिए बढ़ा है क्योंकि बत्तीस रुपये से स्टॉक ने तीन सौ रुपये का हाई बनाया है और इस समय चल रहा है दो सौ इक्यावन, दो सौ छप्पन रुपये। तो फिर चिंता की तो कोई बात है नहीं, दो सौ दस पे खरीदा है। देखो सर, दो सौ तीस रुपये, बत्तीस रुपये के नीचे स्टॉक जाने वाला नहीं है। और मार्केट में जो थोड़े से ये दौर आए हैं, इनमें थोड़ा सा गिरावट या थोड़ा रुकावट देखने को मिल सकती है। लेकिन आपके माध्यम से नए फ्रेश इन्वेस्टर को बोलूँगा कि अब दो सौ पचास, दो सौ पैंतालीस ये जो लेवल्स हैं इन पे बिल्कुल बाय करिएगा। फ्रेश जो लोग सोच रहे थे उनको भी बाय करने का मौका मिलेगा। पहला टारगेट दो सौ अस्सी, दूसरा टारगेट तीन सौ तीस रुपये। तो यानी कि थोड़ा लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छा है, करेक्शन अच्छा है। कहते हैं ना कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं उनमें है। और अभी आपको यहाँ पर बिल्कुल बने रहना है और एक बार को जो आपने हाई देखा है उसके बाद अगर दोबारा मौका मिल रहा है, थोड़ा एवरेज करना है तो बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल अभी टारगेट होगा दो सौ अस्सी पहला, उसके बाद तीन सौ तीस रुपये। और स्टॉप लॉस देखते हैं तो दो सौ तीस के नीचे का क्लोजिंग शायद ही देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, कुछ एक दर्शक लिख रहे हैं, अंशु तोमर जी उसमें हैं, I am waiting for you my favourite Ravi sir. Ravi sir आपका बहुत दर्शक बेसब्री से इंतजार कर रहे थे एंड आज आप हमारे शो में पहली बार आए हैं इस समय पर, तो इसलिए दर्शक काफ़ी खुश हैं। Thank you sir. Ruchi ji, अगर देखें तो ऑयल एक्सप्लोरेशन कंपनी सर, क्योंकि हमने देखा कि क्रूड ऑयल में वॉलेटिलिटी हो रही है, एक तरफ जियोपॉलिटिकल रिस्क है, दूसरी तरफ फेड रेट कट करने की बात कर रहा है, तो कमोडिटी के प्राइसेस में हमने एक सर्ज आता हुआ देखा। कैसे देख रहे हैं sir oil exploration companies like ONGC, Vedanta, Hindustan oil exploration, Selan, Reliance?
आई थिंक ये पूरा ही जो सेक्टर है वो आपको थोड़ा अगर mid to long term perspective से देखे तो काफी अच्छे रिटर्न्स बना के देख सकते हैं, दे सकते हैं। जो रीसेंट प्राइस एक्शन अगर आप ज्यादातर स्टॉक्स में देखो, चाहे लार्ज कैप स्टॉक्स में ओएनजीसी हो या फिर ऑयल इंडिया हो, सेलान एक्सप्लोरेशन, हिंद ऑयल एक्सप्लोरेशन, सभी में आपको लॉन्ग टर्म चार्ट्स पे ब्रेकआउट अच्छे वॉल्यूम्स के साथ नजर आएंगे। सो मेरे हिसाब से नो ये पूरा ही सेगमेंट हमें लग रहा है कि आगे जो आउट परफॉर्मेंस है वो कंटिन्यू रखेगा। सो और ONGC, oil India, Selan, Hind oil exploration चारों स्टॉक्स के चार्ट स्ट्रक्चर्स काफी स्ट्रॉन्ग है। हाँ, रिसेंट में कुछ ऑलरेडी रनअप हो चुके हैं, तो आपको अगर फ्रेश बाइंग करनी है तो आई थिंक स्ट्रेटेजी ऐसी रखनी चाहिए कि करंट लेवल्स पर कुछ क्वांटिटी से एंटर करने की शुरुआत करें और अगर कुछ डिप्स आते हैं नियर फ्यूचर में तो आप लो लेवल्स पे और एवरेज कर सके, ऐसी जगह रखे। और नो ओवरऑल सेक्टर पे बायस काफी पॉजिटिव है।
एक हमारे साथ दर्शक भी जुड़ चुके हैं, अरविंद यादव जी जुड़े हैं मुंबई से। Yadav ji hi, good morning sir, पूछिए अपना सवाल। लगता है कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, उनका सवाल ले लेते हैं। अ, अगर उन्होंने सवाल हमारी टीम को लिखवाया है या बताया तो कैनरा बैंक के थाउजेंड शेयर हैं इनके पास एक सौ चौदह रुपये के भाव पर। रवि सर कैसे देख रहे हैं पीएसयू बैंक्स में, क्योंकि रिजल्ट्स मिक्स आए हैं, काफ़ी बैंक्स के रिजल्ट वैसे तो पॉजिटिव साइड पर ही आए हैं लेकिन रैली नहीं हुए।
देखिए, सबसे पहले तो कैनरा बैंक देख लीजिए, 110 के नीचे तो ये लेवल दिखा नहीं रहा है, बॉटम पे खड़ा हुआ है, फ्रेश इन्वेस्टर को मौका दे रहा है। इससे पहले एक मूव इसने एक सौ अट्ठारह रुपये तक दिखाया था, तो चार्ट पैटर्न पे ऐसा कुछ खास वीकनेस नहीं दिखाई दे रही है। रही बात देखिए, रिजल्ट एक अलग सेगमेंट है, रिजल्ट के दिन सिर्फ स्टॉक में प्रॉफिट बुक किया जाता है, ना कि फ्रेश बाय किया जाता है, चाहे अच्छे रिजल्ट आए हों और चाहे बुरे रिजल्ट आए हों। फिलहाल अभी के हिसाब से अगर कैनरा बैंक को देखते हैं, मुझे लगता है बिल्कुल 113 पे आपने खरीदा है, 111 चल रहा है, 110 के पास और 110 के आसपास आता है, थोड़ा और खरीदिएगा, 105 के स्टॉप लॉस डालिएगा, छोड़ दीजिएगा। कितना छोड़ना है, 3 वीक अगर छोड़ देंगे तो वापस से 118, और अगर 6 वीक के लिए छोड़ देंगे यानी डेढ़ दो महीने के लिए अगर छोड़ देंगे तो 125 के आसपास तक के लेवल आपको दिखाई देंगे। मार्केट कहीं भी जाए ये अपनी धुन में चलता है और बहुत ज़्यादा कुछ रिस्क देता नहीं है। तो ये भी एक मौका होता है जब आपको बहुत रिस्क वाला मार्केट लग रहा हो तो कुछ ऐसे शेयर पे मूव कर जाइए जिसमें कि आपको थोड़ा सा, आ, टेंशन कम हो। तो वो है कैनरा बैंक, यहाँ पर अभी आप होल्ड करके रखिए इसको।
होल्ड कर कर चल सकते हैं कैनरा बैंक को। एक दर्शक का सवाल मिला है, घनश्याम यादव जी हैं, टाटा इलेक्साई पर पूछ रहे हैं सर, सात हज़ार एक सौ पचास रुपये की प्राइस पर इन्होंने कुछ शेयर लिए हुए हैं, दो तीन साल का व्यू है। रुचिर जी कैसे दिख रहा है ये ऑन चार्ट्स?
फिलहाल तो फ्रेंकली इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं नजर आ रहा है। आई थिंक पॉसिबल है कि स्टॉक में कुछ और समय का कंसोलिडेशन कंटिन्यू रहेगा। और अगर आप पिछले कुछ दिनों में जो आईटी या मिड कैप आईटी स्टॉक्स में भी जो तेजी आई है उसमें अगर आप रिलेटिव या कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे तो ये स्टॉक एक अंडर परफॉर्मर रहा है। तो मेरे हिसाब से तो शिफ्ट हो जाना बेटर है। आप दूसरे कोई मिड कैप आईटी नेम्स जैसे एम्फेसिस है, ओएफएसएस है, सो वैसे नाम्स में अगर आप शिफ्ट हो जाएंगे दो तीन साल के पर्सपेक्टिव से तो आपको काफी अच्छे रिटर्न्स वहां पे भी बनते हुए नजर आ सकते हैं।
बिल्कुल, कुछ एक खबरों की तरफ भी बढ़ते हैं। आईडीबीआई बैंक में हिस्सा खरीद की दौड़ में कोटक महिंद्रा बैंक, फेयरफैक्स और एमिरेट्स एनडीबी शामिल हो गए। साठ से पिछहत्तर दिनों में माना जा रहा है कि बिड सबमिट हो जाएंगी और इस साल के अंत तक, इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक आ, नाम भी फाइनल हो जाएगा कि कौन आईडीबीआई बैंक में हिस्सा खरीदने की दौड़ में आगे आ गया है और जीत गया है। रवि सर, कैसे देख रहे हैं IDBI bank as an bank की यहाँ पर आ, अगर हिस्सा बड़ा बिकता है तो क्या कुछ फ़ायदा या नुकसान होगा? दूसरा कि कोटक बैंक को अगर ये मिल जाता है, क्योंकि वही इन तीनों नामों में लिस्टेड एंटिटी है, कैसे देख रहे हैं सर कोटक को?
देखिए, फिलहाल अगर कोटक की बात करें तो मुझे लगता है थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है, क्योंकि थोड़ा मार्केट का डायरेक्शन डाउन है। इनफैक्ट मैं लाइव ही आपकी चैट भी देख रहा था, एचडीएफसी पे भी एक आपके जो मेरे ख्याल से फ़ैन है उन्होंने भेजा है विवेक भाई आपको। पर आपके एक मुझे मेरा सवाल पहला तो विवेक भाई ये है कि ये इतने कमेंट आपको आते रहते हैं, आप इनको पढ़ते कैसे हो यार? मैं कोशिश कर रहा था पढ़ने की तो मेरा ध्यान इधर चला गया, मैं आपका सवाल ही भूल गया। <laughs> तो ये बहुत बड़ा डिफिकल्ट है। लेकिन फिलहाल आपका जो I D B I B I D B I का जो सवाल है उसमें अगर मैं जाता हूँ, देखिए इसमें कोई डाउट नहीं है, आपने देखा कि एक सौ पाँच रुपये की एक बार एक उछाल दिखा चुका, 98 के पास चल रहा है, 95 के पास फ्रेश बाय करना बनता है। और जब ऐसी गुफ्तगू हो रही हो तो बड़े बैंक के साथ अगर मर्ज करते हैं या बड़ा बैंक अगर टेक ओवर करता है तो जनरली स्टॉक के प्राइसेस बढ़ने के चांसेस होते हैं। और ऐसे में जो बड़ा टेक ओवर करेगा, अगर कोटक करता है तो उसके थोड़े से खर्चे बढ़ेंगे, तो शेयर यहाँ पर थोड़ा गिर सकता है, क्योंकि नेटवर्क का इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म पे फंडामेंटल पे आएगा, ना कि शॉर्ट टर्म पे। तो यहाँ पर कोटक को अगर देखते हैं तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग कम से कम 1650 और 1720 के आसपास के लक्ष्य देखने को मिलेंगे। लेकिन आपको बड़े की तरफ बजाय भैया इतना महंगा शेयर नहीं खरीद सकते, 95 98 रुपीज़ बचा सकते हैं रोज, कम से कम ट्रैवल में बचा सकते हैं, सब्जियां बचा सकते हैं, सब महंगा होता जा रहा है फिलहाल तो। लेकिन फिलहाल वहां से आपको बाय करके रखना है। आईडीबीआई पे इस समय फोकस रखिए, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं। स्टॉक गिरने के लिए 92 के नीचे जाने के चांसेस बहुत कम है। अपसाइड यहाँ से देखते हैं तो वापस से 120 की सवारी कर सकता है, तो बने रहिए, लेकिन कोटक में थोड़ा सा भी अवॉइड रखिए।
बिल्कुल रवि सर, बहुत सारे दर्शकों के सवाल आते हैं और सही में आपने सही क्वेश्चन उठाया था कि ये क्वेश्चंस पढ़ना बहुत डिफिकल्ट होता है और मैं उन दर्शकों से खास तौर से रिक्वेस्ट करूंगा जो कि एक ही क्वेश्चन को कम से कम दस बार रिपीट कर देते हैं। उससे क्या होता है कि जो आपका सवाल तो ले लिया जाता है, लेकिन जो और दूसरे सवाल होते हैं, जेन्युइन भी जो सवाल होते हैं, वो थोड़े से हाइड हो जाते हैं और उनको हमें पढ़ने में दिक्कत होती है। तो प्लीज़ आप अपना सवाल एक ही बार लिख दें, हम ज़रूर लेने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट हमारे साथ कॉलर भी जुड़े हुए हैं, मिस्टर रोहन जुड़े हुए हैं। Rohan ji, hi, good morning sir, पूछिए अपना सवाल please.
Good good morning sir. Sir मेरा सवाल H D F C bank पे है।
जी सर पूछिए।
हेलो। सर वो थर्टी फाइव शेयर मैंने लिए थे सोलह सौ पचास के रेट पे, तो बहुत पहले तो लॉस में ही था, आज थोड़ा जाके थोड़ा प्रॉफिट आया है, तो मैंने क्या करना था, उसको होल्ड करना या अगले next three to four month के लिए?
जी। बिल्कुल, बहुत ही अच्छी फीलिंग आ रही होगी रोहन जी। मार्केट 700 से 800 पॉइंट गिरा हुआ और आपका जो शेयर है वो भाव भाव आ गया, आज ग्रीन में है और मार्केट को सपोर्ट कर रहा है। आ, क्योंकि इसमें कुछ खबरें भी हैं, आ, वो खबरें भी मैं बता देता हूँ। एमएससीआई इंडेक्स में जो वेटेज बढ़ना था वो 13 अगस्त को उसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी और 28 अगस्त या 30 अगस्त के आसपास से वो इंप्लीमेंट भी हो जाएगा। ए, तो एचडीएफसी बैंक में आ, जो एमएससीआई वेटेज है उसका एक इम्पैक्ट शायद देखने के लिए मिल रहा है। रुचित जी, कैसे देख रहे हैं ऑन चार्ट्स एचडीएफसी बैंक को?
अ, मेरे हिसाब से जो इनकी लॉन्ग पोजीशंस है उनको होल्ड करना चाहिए, क्योंकि आपने एक तो एक करेक्टिव फेज के बाद में एंट्री किया है, रिसेंटली स्टॉक हाई लेवल से अच्छा करेक्शन हुआ है और ये करेक्शन में इंपॉर्टेंटली जो स्टॉक का 100 दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज सपोर्ट था वो ब्रेक नहीं किया है। 1580 आई थिंक एक strong short to medium term support बस बन चुका है। अगर ये सपोर्ट इंटैक्ट रखता है तो ये next round of no pull back move या मूव प्रीवियस स्विंग हाइज तक ये स्टॉक जा सकता है। तो फिलहाल तो साइंस पॉजिटिव है, uh, तो अपने पोजीशंस में बने रहे और अपनी पोजीशंस पे आप 1580 के नीचे के फिलहाल स्टॉप लॉस रखें। जैसे स्टॉक प्राइस में और स्ट्रेंथ होती है, अगर 1700 के लेवल सरपास होते तो फिर आप अपने स्टॉप लॉसेस हायर शिफ्ट कर सकते हैं।
जी, एक और इम्पॉर्टेंट खबर रही जिसमें कि देखें तो अदानी एनर्जी का जो क्यूआईपी था, जो उन्होंने वन बिलियन डॉलर का रेस करने के लिए शुरू किया था, करीब चौरासी सौ करोड़ रुपए वो रेस करना चाहते थे, उसके अगेंस्ट में पचास हज़ार करोड़ रुपए की बिड आ गई। और हमने देखा कि अदानी एनर्जी का जो शेयर था कल बहुत अच्छा तेज चला भी था इस खबर के बाद। और अगर हम देखें तो जीएसटी कलेक्शन भी भारत का बहुत अच्छा है, जुलाई में करीब जीएसटी कलेक्शन एक लाख बयासी हज़ार करोड़ रुपए हुआ। लेकिन मैं अदानी स्टॉक्स पर आऊँगा। रवि सर, कोई अच्छा लगता है क्या आपको अदानी समूह में?
देखिए, आज आपका अगर मॉर्निंग शो आपने देखा हो जो संदीप जी के साथ आपके इसी Money9 के चैनल पे अपलोड हुआ है, कल उस पर अदानी पे काफ़ी लंबी चर्चा हुई थी, आप लोग उसको भी ज़रूर जाके एक बार देखिएगा। और एक ही स्टॉक है जिससे आपको निकलने की राय है, वो है ए डब्ल्यू एल। लकली आज वो बढ़ा हुआ है साढ़े चार परसेंट। इसकी बढ़त पे ज़्यादा भरोसा मत करिएगा, 400 के आसपास आएगा तो अगर जो लोग पहले खरीद रखे हों, 400 से अगर ऊपर खरीद रखे हों तो कहूँगा थोड़ा और वेट कर लीजिएगा, और जो पहले खरीद रखे हों उनको बिल्कुल अब रुकने की ज़रूरत नहीं, यहाँ प्रॉफिट बुक करने की ज़रूरत है। लेकिन पूरे अदानी पैक में अगर देखते हैं तो इसमें कोई डाउट नहीं कि अदानी पावर या फिर अदानी इंटरप्राइजेज और अदानी पोर्ट, ये तीन स्टॉक्स ऐसे हैं जिनमें कि अग्रेशन फिर से दिखाई देगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर अगर अदानी ग्रुप के अदानी पोर्ट की बात कर लेता हूँ तो वो इस समय चल रहा है सोलह सौ रुपये का। मार्केट में करेक्शन ज़रूर है, लेकिन बहुत कुछ यहाँ पर करेक्शन नहीं दिखाई दे रहा है, स्टेबल खड़ा हुआ है। ये न्यूज़ के दम पे है जो विवेक जी अभी बता रहे हैं, और इसका इम्पैक्ट ये होगा कि ये अभी 1850 की सवारी करेगा, तो आपके पास पोजीशन है तो बिल्कुल होल्ड करके रखें। चार्ट पे भी ठीक ठाक लग रहा है।
दूसरा, इस समय अगर अदानी इंटरप्राइजेस की बात कर लें, देखिए लॉन्ग टर्म मैंने इसका टारगेट छत्तीस सौ रुपये दिया हुआ है और इस समय चल रहा है बत्तीस सौ रुपये के पास। मार्केट इतना गिरा है लेकिन एक परसेंट के आसपास आके वापस कंसोलिडेट कर रहा है। कितना और गिरेगा? इकतीस सौ पचास से आना शुरू हो जाएगा आपकी कवरेज में, यानी कि आपकी पकड़ में, और तब आपको एंट्री करनी है। तो 3050 से 3150 के बीच में एंट्री करिएगा, छोड़ दीजिएगा कुछ दिन के लिए, रॉक एंड रोल दिखाता है लेकिन बढ़िया आपको यहाँ पर रिटर्न दे जाएगा। और अदानी पावर पे अगर बने हुए हैं तो 780 का लेवल जरूर ध्यान रखिएगा। मैं बार-बार आप लोगों को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उन लेवल्स के ऊपर जा पाना थोड़ा मुश्किल है, तो वहाँ पर आते ही प्रॉफिट बुक आपको करना है। अब अदानी एक सोल्यूशन बचता है, मुझे लगता है विवेक भाई वो भी कवर ही कर लेते हैं, नहीं तो लोग कहेंगे पूरा पैक नहीं हमने कवर किया।
बिल्कुल सर,
तो इस समय बारह सौ बहत्तर चल रहा है। अभी देखो सर, अभी तो न्यूज़ शुरू हुई है और वो कहते नहीं है इनमें इनके साथ क्या है, अगर आज मार्केट पॉजिटिव होता तो हम कहते यही वर्ड कह रहे होते, अभी पार्टी शुरू हुई है। अभी फिलहाल यहाँ पर बारह सौ बहत्तर चल रहा है और मुझे ऐसा लगता है थोड़ा गिरेगा, बारह सौ पचास तक आ सकता है, लेकिन रिस्क बहुत कम है। डिप पे बाय कर रखिएगा, मार्केट रिवर्सल पे थोड़ा प्रॉफिट देगा। कितना जाएगा? पहला यहाँ से अगर चलता है तो तेरह सौ अस्सी तक के लेवल दिखा सकता है। तो आपको सारे ही लगभग हमने A to Z Adani, A से अदानी और ए से ही ऑल हो गया, तो यहाँ पे आपको कवर कर लिए। लेवल्स का ध्यान रखिए, मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर आपको परेशान करेगा, लेकिन ये कॉन्फिडेंस देंगे।
बिल्कुल। अदानी एंटरप्राइजेज और अदानी पोर्ट्स के कल रिजल्ट्स भी आए थे। बिल्कुल मार्केट बंद होने से थोड़े समय पहले ही, और दोनों में ही अच्छी स्ट्रेंथ कल भी बनती हुई दिखाई दी और आज भी मार्केट का जिस तरह का एक फॉल देखने के लिए मिला हुआ है उसमें सबसे तेज रिकवर करने वाले शेयरों में से अदानी पोर्ट ही है। अदानी पोर्ट अब ग्रीन में आ चुका है और अदानी एंटरप्राइजेज भी करीब एक परसेंट ही नीचे रह गया, जिसने कि आज अगर कैश मार्केट में देखें तो इकतीस सौ ग्यारह का लो लगाया था और अभी इकतीस सौ अट्ठासी पर आ चुका है, यानी कि लगभग लगभग अस्सी रुपए की रिकवरी ये कर चुका है काउंटर। और अदानी पोर्ट जिसने कि आज का लो लगाया था पंद्रह सौ पचास के आसपास का, अभी पंद्रह सौ बानवे के पर, पर चल रहा है। तो शानदार रिकवरी अदानी समूह के शेयरों में देखने के लिए मिल रही है। आ, रुचित सर, अगर देखें तो जिस तरह से हमने देखा कि अदानी समूह में रिकवरी है, कुछ आपकी रडार पर है जो कि शेयर आपको लगता है कि इस गिरावट में रिकवर होकर आज अच्छा ट्रेडिंग बैट बन सकते हैं?
With in Adani group देखें तो अडानी ग्रीन का स्टॉक नो हमें पोजिशनली लग रहा है कि यहाँ से एक अच्छी मूव दे सकता है। पिछले कुछ दिनों में जो करेक्शन आया उसके बाद एक कंसोलिडेशन फेज में है। लास्ट एक हफ्ते में अगर वॉल्यूम्स देखेंगे तो स्टॉक में ग्रेजुअली अच्छे वॉल्यूम्स ये स्टॉक में भी हुए। 1935 इमीडिएट हर्डल है स्टॉक में शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से, अगर वो लेवल क्रॉस होता है तो आई थिंक 2150 के आसपास 2120 से 2150 की रेंज अडानी ग्रीन एनर्जी में एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
जी सर, रुचित जी आप हमारे साथ जुड़े सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, अपना प्रीशियस टाइम देने के लिए।
Thank you Vivek ji.